Good morning children. How are you all? I hope you all are fit and fine. So children, अभी दिवाली आने वाली है है ना? दिवाली आ रही है तो सभी अपने घर को अच्छे से डेकोरेट करते हैं। आप लोग भी करोगे आई होप सो हम डेकोरेशन का ही कुछ बनाने वाले हैं तो दिवाली में सभी अपने दरवाज़ों पर, घर के जो दरवाजे होते हैं, डोर्स होते हैं, उसमें हम तोरण लगाते हैं ना? यस तो इस बार हम क्या करेंगे? इस बार हम अपने हाथों से बनाएँगे तोरण और फिर उनको अपने घर के जो डोर्स हैं उस पर हैंग करेंगे, ठीक है? तो अभी हमें उसके लिए क्या क्या चाहिए? देखो, सबसे पहले तो जो तोरण होती है तो तोरण के लिए हमें ऐसे एक रिबन चाहिए, ठीक है? मैंने यहाँ वाइट कलर यूज़ किया है। अगर रिबन नहीं है आपके पास, सेटिन के रिबन्स आते हैं, अगर आपके पास रिबन नहीं है तो आप कोई भी जो थोड़ा सा शाइनी पेपर हो या नॉर्मल पेपर भी हो तो आप उसको पेपर कट आउट कर लो। अगर पेपर नहीं, अगर कोई थ्रेड है, थोड़ा मोटा सा थ्रेड है तो आप उस थ्रेड को ले सकते हो, ठीक है? उसके बाद हमें लीव्स चाहिए। अभी देखो, मैंने यहाँ पे फोर लीव्स कट आउट किए हैं, ठीक है? अगर ज़रूरी नहीं है मेरे पास लीव्स इस तरह के जो थोड़े लंबे वाले लीव्स आते हैं ना, वो मेरे पास थे नहीं, इसलिए मैंने ये लिए। लेकिन अगर आपको थोड़े से लंबे लीव्स मिल जाते हैं तो आप रियल लीव्स यूज़ करो, ठीक है? आपके आसपास में भी देख लेना, आप सर्च आउट करना, अगर आपको थोड़े से लंबे शेप के जो लीव्स होते हैं वो मिलते हैं तो वो बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है? तो आप लीव्स ले लो। मैंने यहाँ फोर लिए, आप यहाँ जस्ट मैं आपको एक छोटा सा तोरण बनाकर दिखाऊंगी। आप फोर की जगह पर सिक्स लीव्स भी ले सकते हो। बड़ा तोरण आप अपने दरवाज़ों का, जो भी आपका घर का जो डोर है उसको आप मेज़रमेंट ले लो और उसके हिसाब से फिर बनाओ। मेरे पास यहाँ कोई मेज़रमेंट नहीं है, मैं आपको बस दिखा रही हूँ, इसलिए मैंने फोर लीव्स लिए हैं, ठीक है? उसके बाद हम कुछ फ्लावर्स कट आउट करेंगे। तो मैंने देखो यहाँ पे जो दो रेड कलर के फ्लावर कट किए हैं और थ्री ऑरेंज फ्लावर कट किए हैं। तो ये फ्लावर हमें कट करने हैं। तो बेटा जो ये कटिंग का जो वर्क है वो आप नहीं करोगे, उसके लिए आप अपने पेरेंट्स की हेल्प लोगे। तो so I request all the parents, please आप अपने बच्चों की हेल्प करिए और ये सारी कट आउट करके आप दे दीजिए। लीव्स तो आपको कट नहीं करने हैं, अगर मे बी आपके घर के आसपास होंगी तो आपको वो मिल जाएंगी, अगर नहीं है तो आप इसी तरह मेरी तरह कट आउट कर सकते हो। मैं आपको फ्लावर मैंने कैसे कट किया वो मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसे एक ये स्क्वायर मैंने पेपर लिया हुआ है, ठीक है? स्क्वायर पेपर लेना है, इसे ऐसे हाफ में फोल्ड कर दो, अगेन हाफ में फोल्ड करोगे आप, ठीक है? और अगेन फोल्ड करोगे। आपको थ्री टाइम फोल्ड करना है जब इस तरह से हो जाए। बस फोल्ड करने के बाद आप इसमें जिस तरह की लीव्स जो आप फ्लावर बना रहे हो तो फ्लावर की लीव्स आपको कैसी चाहिए वो लीव आप यहाँ पे ड्रॉ करो। जैसे मुझे तो राउंड ही चाहिए तो मुझे ड्रॉ की ज़रूरत नहीं है, हम ड्रॉ नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट एक साइड से कट करेंगे और ऐसे राउंड में कट कर देंगे।
तो जब हम इसे राउंड में कट करेंगे तो ये देखो, हम जब इसे ओपन करेंगे तो हमारा जो फ्लावर है, देखो ये रेडी हो गया, है ना? और यहाँ पर एक सर्कल किसी दूसरे कलर का कट करके लगा देंगे, जैसे मैंने यहाँ पे रेड कलर यूज़ किया है, ठीक है? तो इस तरह से आप फ्लावर्स के कट आउट कर लोगे। सो बस इतना ही करना है। बस अब हम इसको एक जो ये हमने रिबन या जो भी अगर आपके पास रिबन नहीं है तो आप पेपर की स्ट्रिप ले सकते हो, इस पर हम पेस्ट करेंगे। तो हम कैसे पेस्ट करेंगे देखते हैं। सबसे पहले हम फ्लावर लेंगे, ठीक है? ये जैसे मेरे पास एक फ्लावर है तो वो हम यहाँ रख के इसको पेस्ट करेंगे, ठीक है? मैं आपको अरेंज करके दिखा रही हूँ। फिर हम एक लीव लेंगे, अगेन एक फ्लावर लेंगे, अगेन एक लीव लेंगे और बस इसको ऐसे पेस्ट करते जाएंगे। सो, ये देखो मैंने कैसे सारे फ्लावर्स और लीव्स को अरेंज करके इस पर स्टिक कर दिया है और बस हमारा देखो Toran बनकर रेडी हो गया है। अब जैसे मैंने आपको यहाँ दिखाया है कि हमें ऐसे करना है, बट हमारे जो घर के दरवाजे होते हैं आपके और बड़े होंगे तो आप क्या करोगे, आप इस स्ट्रिप को और लंबी कट कर लेना या जो भी रिबन है उसको आगे तक कट करके या और लीव आगे अगेन फ्लावर लीव फ्लावर ऐसे लगा के और फिर आप इस Toran को अपने दरवाजे पर लगाओगे और मुझे पिक्चर सेंड करोगे, ठीक है। I hope आपको ये जो एक्टिविटी है Toran वाली वो पसंद आई होगी। सो जल्दी से आप Toran बनाओ, दरवाजे पर लगाओ और मुझे पिक्चर सेंड करो। Thank you, bye bye.